जमीनी स्तर पर आज ये साबित किया कि वह तैयारियों के मामले में अन्य दलों से काफी आगे है। दिग्विजय सिंह अगस्त में प्रत्याशी घोषित करने की बात कहे थे madhya pradesh के संदर्भ में, अगर आपको याद हो कि छियासठ ऐसी सीटें जिन्हें कांग्रेस लगातार हार रही है, उनको हम ध्यान में रख के काम कर रहे हैं और हम अगस्त महीने में प्रत्याशी घोषित कर देंगे। कहा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने था, कर दिखाया भारतीय जनता पार्टी ने। तो ये एक विरोधाभासी स्वरूप देखने को मिला है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की कल चुनाव समिति की बैठक जिस तरीके से आयोजित हुई थी, तभी लग गया था कि फैसला होगा। हमने आज दोपहर बारह बजे अपने चैनल पर घोषित भी कर दिया था। छत्तीसगढ़ के संदर्भ में तो हमने संख्या भी बता दी थी कि कितनी सीटों पर प्रत्याशी घोषित हो जाएंगे। तो कमोबेश उसी अनुसार सारी चीजें आई हैं। भारतीय जनता पार्टी ने कल स्वतंत्रता दिवस के तुरंत बाद अपने तमाम नेताओं को दिल्ली तलब किया था। प्रधानमंत्री दो ढाई घंटे स्वयं उस बैठक में रहे थे। तो बैठक में प्रधानमंत्री की मौजूदगी इसलिए नहीं हो सकती है क्यों, चुनाव में कैसा चल रहा है, तैयारी कैसी चल रही है, फैसले लेने थे, तो वो फैसले लिए गए। छोटी बात नहीं है, नब्बे सीटें हैं छत्तीसगढ़ में, नब्बे में से इक्कीस सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए गए। दो सौ तीस सीटें हैं, दो सौ तीस में से उनतालीस सीटों पर प्रत्याशी उतार दिए। तब उतार दिए जब चुनाव आचार संहिता का भी अता पता नहीं है। बहुजन समाज पार्टी वगैरह में इस प्रकार के फैसले हमें देखने को मिल जाते थे, पर भारतीय जनता पार्टी के स्तर पर मुझे लगता है लंबे समय में यह पहला मौका है जब आचार संहिता का अता पता नहीं है और प्रत्याशी मैदान में है। बड़ी बात है।
एक और बड़ी बात है, अगर madhya pradesh की सूची पे गौर करें तो कमलनाथ के इम्पैक्ट वाली बहुत सारी संख्या में सीटें हैं। अगर हम देखें पांडुरना, सोसर, मुल्ताई, आमला, ये जो एक पूरी की पूरी सीरीज है, ये इस तरीके से भी देखा जा सकता है कि कुछ बड़े नेता जहां पे ज्यादा कमजोरी, ज्यादा कमजोर तो हैं ही, साथ में वहां पे सीधे टारगेट किया जाए।
नहीं, जहां पर भी आप हारे हैं या लंबे समय से हार रहे हैं तो वहां के संदर्भ में फैसला लिया गया। अब हमारे कार्यक्रम में भी आने वाले हैं लाल सिंह आर्य जी। इस कार्यक्रम में आने से पहले वह प्रत्याशी घोषित हो गए हैं। अब भिंड इलाका तो किसी नेता विशेष का नहीं है। कांग्रेस में कोई ऐसा कद्दावर नेता जो भिंड में आपको पहचान के तौर पर दिखाई दे वो नहीं है। अगर थे तो सिंधिया जी थे, वो अब भाजपा ही है, पर इसके बावजूद भी प्रत्याशी घोषित हुआ ही। तो मेरा कहने का आशय ये है कि भारतीय जनता पार्टी को जहां पर भी कमजोर सीटों पर सक्षम प्रत्याशी महसूस हुआ है वहां पर उसने फैसला ले लिया है और बिना किसी हिचकिचाहट के लिया है। चाहे जबलपुर में अंचल सोनकर के संदर्भ में फैसला है, आप उसे देखें, और इसी प्रकार से भिंड के संदर्भ में, छिंदवाड़ा इलाके के संदर्भ में बात करें तो निश्चित रूप से छिंदवाड़ा महत्वपूर्ण तो है ही ना। जहां पर स्वयं कमलनाथ ताल्लुक रखते हैं वहां पर अगर मजबूत प्रत्याशी उतार, उतार कर आप एक बढ़त बनाते हैं तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा।
एक त्रुटि सुधार भी देखा जा सकता है कुछ नामों को लेके, जैसे पहले पिछले चुनाव में काफी तय नाम माने जाए थे, चाहे आलोक शर्मा की बात करते हैं, हम ध्रुव नारायण सिंह की बात करते हैं, या एक तरफ अगर हम बात करें तो ललिता यादव जो पहले छतरपुर से दावा कर रही थी उनको बड़ा मलहरा भेजा गया। ऐसे जो बड़े नाम थे या जो पूर्व मंत्री थे या भाजपा के बड़े पदाधिकारी या महापौर थे, उनको इस बार सीधे पहली सूची में ही जारी कर दिया गया नाम।
इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण बात जो अनुराग जी ध्यान में रखने की है वो ये है कि पार्टी ने फैसला लेने में कोई संकोच नहीं किया है, लोकलाज की चिंता नहीं की है, उसे केवल जीत चाहिए। जीत के लिहाज से उसे अपनी भूल सुधार करने में भी कोई ग्लानि महसूस नहीं हुई है। जैसे उदाहरण के लिए आप ललिता यादव जी को ही लीजिए। ललिता यादव जी बड़े नेता हैं, छतरपुर से लगातार चुनाव जीत रही थी, पर 2018 में अचानक ललिता यादव की सीट बदल दी गई और उन्हें बड़ा मलहरा भेज दिया गया। बड़ा मलहरा में वो चुनाव हार गए, लेकिन पार्टी छतरपुर में भी चुनाव हार गई, मतलब फैसला गलत था। पार्टी को भूल सुधार करने में संकोच नहीं हुआ। पार्टी ने बड़ा मलहरा के स्थान पर ललिता यादव को एक बार फिर छतरपुर से उतारने में अपनी भलाई समझी और छतरपुर में निश्चित रूप से कांटे का मुकाबला होगा। ललिता यादव का वहां पर अपने आप में एक प्रभाव है, वो एक कड़ी लड़ाई के स्थान निर्मित कर देंगी। तो पार्टी ने संकोच किया। ध्रुव नारायण सिंह विवादों में रहे, पर ध्रुव नारायण सिंह के उम्मीदवार न बनने के बाद से पार्टी लगातार हार रही थी। पार्टी को समझ में आ गया ध्रुव नारायण सिंह के संदर्भ में संकोच करेंगे तो जनता हमें वोट देने में संकोच करेगी, तो ध्रुव नारायण सिंह को प्रत्याशी बना दिया। तो कुल मिलाकर आप अगर देखें तो पार्टी ने जीत को लेकर ध्यान में रखा है। छत्तीसगढ़ के संदर्भ में देखिए, लखन देवांगन वहां से कटघोरा से प्रत्याशी थे, इससे पहले वो कोरबा के मेयर थे। पिछली बार उन्हें पार्टी ने प्रत्याशी बनाया कटघोरा से, कटघोरा से वो चुनाव हार गए। भाजपा में कहा जाता है चुनाव हारने के बाद में आपको टिकट मिल जाए, यही बहुत बड़ी बात है, ऊपर से सीट बदल जाए ये तो असंभव सी बात है। लेकिन इस बार असंभव संभव हो रहा है क्योंकि पार्टी को जीत चाहिए। इसलिए लखन देवांगन जो पिछली बार कोरबा से टिकट मांग रहे थे, उनको इस बार टिकट दे दिया।
कई सारे अप्रत्याशित नाम आपने पहले ही बता दिए। आज जब सुबह I N H twenty four seven इस खबर को बता रहा था तो किसी को भी शायद ये यकीन नहीं होगा कि पार्टी तीन महीने से ज्यादा समय के पहले टिकट घोषित कर देगी। और बाकायदा जब आप बात कर रहे थे तो नामों के साथ बात हो रही थी।
जी, तो निश्चित रूप से जो आपके पास संपर्क है, जो आपके पास में वहाँ की सूचनाएं हैं, उनकी सटीकता पर आपका जो भरोसा है, तो उस सटीकता के आधार पर हम ये दावा करने की स्थिति में रहे सुबह अपने चैनल पर बैठकर कि पार्टी ने चर्चा नहीं की है, फैसले किए हैं, और वो फैसले किए हैं जो आज या कल में ही सार्वजनिक हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर हमने 24 घंटे के समय की बात कही थी, पार्टी ने 6 घंटे में ही हमारी बात को सत्यापित करना चाहा। पार्टी के शुक्रगुजार हैं हम।
भूपेश बघेल जी के सामने विजय बघेल,
ये भी पार्टी का भूल सुधार है। भूल सुधार इसलिए है कि विजय बघेल 2008 में भूपेश बघेल को शिकस्त दे चुके थे, 2013 में हार गए। 2018 में विजय बघेल एक बार फिर मैदान में उतरना चाहते थे, पार्टी ने भरोसा नहीं किया, पार्टी ने नया उम्मीदवार उतारा, लेकिन वह बुरी तरीके से हारा। पार्टी ने इस बार भूल सुधार में संकोच किया, उसने वापस विजय बघेल को याद कर लिया। तो इसीलिए मैंने कहा कि पार्टी ने अब कुल मिलाकर जीत को ध्यान में रखा है, उसमें अपने पूर्ववर्ती निर्णयों में बदलाव को लेकर संकोच नहीं किया है। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है। अगर आप संकोच में रहते हैं तो कहीं ना कहीं अपनी जीत की संभावनाओं के साथ समझौता कर लेते हैं। पार्टी इस बार जीत की संभावनाओं के साथ समझौता नहीं कर रही, जीत ही जाएगी ये कहने की स्थिति में हम नहीं है, पर जो भी निर्णय लेना है अगर उसे समझ में आया कि इससे हम जीत सकते हैं तो उसे लेने में संकोच नहीं किया।
बहुत महत्वपूर्ण बात, जैसे कि खुद प्रधान संपादक हिमांशु जी कह रहे हैं कि पार्टी ने इस बार कोई संकोच नहीं किया और त्रुटि सुधार किया है। कई सारी ऐसी सीटों का उल्लेख भी उन्होंने किया, सुबह भी कई सारे नामों का उल्लेख किया था और ये बहुत स्पष्ट तस्वीर है कि सबसे कमजोर सीटों पे तो पहले नाम घोषित किए ही गए हैं, लेकिन उसके साथ जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है सनी कि उन नामों के साथ साथ जिन नामों पर संकोच बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए या जहां पहले गलतियां हुई थी दो हज़ार अठारह में, उनको भी सुधार किया गया। तो ये साफ तौर पर त्रुटि सुधार निसंकोच और तीसरी चीज कमजोर सीट। इन तीन चीजों को कहीं ना कहीं समन्वय करके पहली सूचियां दोनों जगह की जारी हुई है, चाहे वो madhya pradesh की बात करें या छत्तीसगढ़ की। जी
बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर चूंकि आपके साथ प्रधान संपादक डॉक्टर हिमांशु द्विवेदी जी भी मौजूद हैं, उनसे ही हम समझना चाहेंगे। कांग्रेस लगातार दावा करती रही छत्तीसगढ़ के सिलसिले में कि इस बार वो चुनाव जीतेगी भी, और दूसरा कि रणनीति जिस तरह से वो बना रही है, लोगों के मन में एक संदेश ये जा रहा था कि ज्यादा एक्टिव कांग्रेस है, BJP एक्टिव नहीं है, लेकिन अंदर खाने जिस तरह से आज जो चीजें हुई है उसके बाद एक नया मैसेज आया है। इस मैसेज को कैसे समझा जाए, क्या इसका असर पड़ेगा कांग्रेस पर? सर से सवाल होगा ये मेरा।
देखिए, जी बिल्कुल बिल्कुल सर, सवाल यह है कि जिस तरह की परिस्थितियां थी, जिस तरह से माना जा रहा था कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की स्थिति बहुत मजबूत है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इतने पहले प्रत्याशी घोषित करके क्या ये संदेश देने की तैयारियां की है कि सरकार भले ही आपकी है लेकिन तैयारियां हमारी ज्यादा बेहतर हैं?
देखिए, जमीनी स्तर पर लोग भाजपा की तैयारियों को छत्तीसगढ़ में तलाश कर रहे हैं, उसके उत्तर तो अभी तक नहीं मिले, पर हाँ एक उत्तर तो मिला है, तो कुल मिला के इस पर संतोष किया जा सकता है कि हाँ पार्टी ने प्रत्याशी तो कम से कम तय कर लिए, पर प्रत्याशी तय करना अलग बात, उन प्रत्याशियों को जीतना अलग बात। भाजपा को अभी ये दिखाना है कि ये प्रत्याशी जीत भी सकेंगे। तो आने वाले समय में देखते हैं अमित शाह की सक्रियता से उम्मीद बंधी छत्तीसगढ़ में कि भाजपा लड़ेगी, तो अभी तक उम्मीद बंधी है, उम्मीद साबित होती हुई नहीं दिखी है। शायद इस फैसले के बाद अब पार्टी जमीनी स्तर पर भी कुछ ऐसा करे जिससे लगे कि एक राजनीतिक मुकाबला होने जा रहा है। जमीनी स्तर पर तैयारियों में निश्चित रूप से अभी भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले कांग्रेस बढ़त पर दिखाई देती है। शायद उसकी वजह यह है कि कांग्रेस सत्ता में है, संसाधनों की कमी नहीं है, ज़्यादा ऑर्गेनाइज है। वहीं madhya pradesh के संदर्भ में देखें तो madhya pradesh में जमीनी स्तर पर भाजपा उतनी ही आगे दिखाई देती है जितनी छत्तीसगढ़ में कांग्रेस। तो शायद सत्तारूढ़ दल होने के कारण से हम मान सकते हैं कि व्यवस्थाएं करने में, माहौल बनाने में, तामझाम दिखाने में एक सहूलियत सत्तारूढ़ दल को हासिल रखती है, तो उसके कारण से जनता को लगता है कि इनकी तैयारियां ज़्यादा बेहतर हैं। पर जमीनी स्तर पर काम हो रहा है, इस बात का एहसास भाजपा ने अपने प्रत्याशियों की घोषणा के साथ में दिया है, तो उनकी इस कदम को तो निश्चित रूप से सराहना ही होगा।
तो बहुत स्पष्ट तस्वीर है कहीं ना कहीं अगर आप जैसा इम्पैक्ट की बात कर रहे थे तो ये अनुभव के तरह, जिस तरह का अनुभव खुद सियासी अगर गलियारों की बात करें या आ, सियासी खबरों की बात करें या सियासी माहौल की बात करें, खुद हिमांशु जी का रहा और उन्होंने बहुत स्पष्ट बात कही है कि प्रत्याशी घोषित करना अलग बात है, लेकिन इससे ये तय नहीं माना जा सकता कि आपने जीत के लिए तैयारियां कर दी है, लेकिन इसका एक बड़ा इम्पैक्ट जाएगा। यानी शुरुआती तौर पर जो छत्तीसगढ़ में पिछड़ा कहीं ना कहीं बेहतर पीछे दिख रही थी भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस की तुलना में, जो सामान्यता होता भी है कि सत्ताधारी दल आगे दिखता है, वहां पर।
बिल्कुल बिल्कुल जाहिर तौर पर, और केंद्र ने जब से नेतृत्व संभाला है madhya pradesh और छत्तीसगढ़ की राजनीति के समीकरण को लेकर, तब से कहीं ना कहीं हम देख पा रहे हैं कि संगठन के अंदर एक नया जोश है, नई उम्मीद जगी हुई है। देखते हैं आगे आने वाले समय में और किस तरह के बड़े फैसले होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अनुराग हमारे साथ जुड़ने के लिए, और साथ साथ बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हिमांशु द्विवेदी जी आपका भी हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए।